गुड इब्लिंग अब्रिवन आम बैक अगें तो आप सब लोग जानते हैं कि इस साल सोनी अपने चीज़ें पर कैश्बाग कॉफर दे रही है तो इस दिवाली किस्टमर रेक्टा कैस्टा कॉफर कैसे दिलेगा यह कैस्टा कॉफर क्या है से कब से कब तक यह चलेगा इन अगर पनाइलाप का सब्सक्राइड नहीं होगा तो कस्टमर स्कनला के लिए इलीज़िबल नहीं होगा को लेके मैं डिस्क्राइब करूंगा तो पांच परसेंट के लिए कस्टमर को जो मिनिमम स्वाइपिंग करना है वो 15,000 रुपे करना है और यह टीवी के मॉडल पर वैलिड होगा वो होगा 3,000 रुपे अगर कस्टमर बोलता है कि मैं एक लग का टीवी पर्चेस करता हूं और मेरा पांच परसेंट का कैश बैक है तो पांच परसेंट के हिसाब से होता है 5,000 रुपे तो कस्टमर को पांच जान नहीं मिलेगा तो यह बात दिमाग में आपको रखना है तो कि 32 इंच का कोई मौडल एक लाग का तो है नहीं तो 32 इंच और उसके नीचे का जो भी मौडल है उसमें अगर कस्टमर स्वाइप करता है और आप 6 मंद का EMI करते हो तो कस्टमर को मैक्सिमम जो कैश बैक मिलेगा वो 5% करने है अब बात करते हैं 10% कैश बैक के लिए जो आपका जो पाइनलाप का सर्फिंग मसीन है उसमें कस्टमर को आपको 6 महिने का EMI करवाना पढ़ेगा अगर 6 महिने का आप EMI नहीं करते हैं तो कस्टमर को डिएक बैक कर लेते हैं तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि आप जभी भी स्वाइप करोगे तो वह EMI म लेगा, चालीज सिंच है नेवब, सपूज, उन्चा सिंच हमारा एक लाग रुपय का आता है, सो कस्टमर वहाँ पर आपसे सवाल कर सकता है, कि एक लाग का मैं टीवी ले रहा हूं, 10% कही साथ से 10 ज़र रुपय कैश्बैक मिलता है, सो कस्टमर को 10 ज़र नहीं मिलेगा, क्योंकि इसकी जो मैक्सिम इमाउंट है कैश्बैक की, वो है 6,000 रुपय, सो कस्टमर अगर आपसे OLED भी खरीतता है, और अगर अपने क्रेट काट से स्वाइपिंग करवाता है, और EMI में कनवर्ट कराता है, तो कस्टमर को 6,000 रुपय से जादे का कैश्बैक नहीं मिलेगा, जिसको ओफर फिर येड होगा, 5 अक्टूबर से ले करके 15 अवन बनता है, अगेन गाईज मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, हमारे पास दो ओफर है, 5 परसेंट और 10 परसेंट कैश्बैक का, जिसके लिए 4 कंपनी के क्रेट कार्ट, अत्वा देविट कार्ट वैलिड हैं, जिसमें है, ICICI क्रेट कार्ट, एक्सिस क्रेट कार्ट, SDFC क्रेट कार्ट और SDFC का डिविट कार्ट, अगेन, आपके दुकान पे, पाइनलाब का स्वाइपिन मसीन लगा होना चाहिए, तीसरी चीज़, जब भी आप स्वाइप करोगे, तो कस्टमर को 6 महिने का EMI करवाना परेगा, बीना 6 महिने की EMI कराये हुए, कस्टमर को कैश बैक नहीं मिलेगा, तो होब, आप सब लोग ये वीडियो देखो, समझो, अगर इसके बाद भी किसी तरह का कोई परिशानी होता है, तो क्रिपया आप 3 फिल करें, कॉल करने के लिए, धन्यवाद,